दोस्तों नमस्कार, राष्ट्र न्यूज़ पर आपको हमेशा ही कुछ अलग हट करके स्टोरी दी जाती है। आज हम आपको जो स्टोरी बताने जा रहे हैं वह बेहद ही आपको हैरान कर सकती है, परेशान कर सकती है और ये भी हो सकता है कि पूरी रात आपको नींद नहीं आए। दरअसल यदि सिस्टम ही नकारा साबित हो जाए तो फिर किसी भी घटना को घटने से भी कोई नहीं रोक सकता। उदयपुर शहर जो कि एक बुद्धिजीवी शहर कहलाता है, यहाँ सभी जागरूक लोग लोग भी हैं, लेकिन कुछ लोगों की कारस्तानी करतूत की वजह से इस शहर को शर्मिंदा होना पड़ता है। शहर के सेक्टर पाँच इलाके में एक घने नीम के पेड़ को जेसीबी के द्वारा रौंदा जाता है और ये वे लोग हैं जो नगर निगम के ही बताए जाते हैं। ये लोग दिन दहाड़े जेसीबी को लेके आते हैं। साइड में सालों से खड़े इस पेड़ को धराशायी किया जाता है, रौंदा जाता है और घसीटते हुए करीब 50 मीटर दूर ले जाकर इसको फेंक दिया जाता है। ये पेड़ रो रहा है, ये पेड़ आँसू निकाल रहा है, लेकिन आप और हमें इसकी दर्द को, इसकी परेशानी को इतना एहसास शायद ना हो पाए। इसीलिए इन तस्वीरों के माध्यम से हम आपको आज समझाते हैं। 2014 में इस पेड़ को यहाँ आबो हवा के लिए लगाया जाता है, पर्यावरण की महक के लिए इसको लगा दिया जाता है और इसकी सुरक्षा के लिए एक ट्री गार्ड भी यहाँ लगा दिया जाता है, जिसके ऊपर साफ-साफ 2014 भी लिखा जाता है और नगर निगम उदयपुर का हवाला इस पर दिया जाता है। ये तस्वीरें तो आप देख ही रहे हैं। अब आप ये भी देख लीजिए कि आखिर इस पेड़ के हत्यारे कौन हैं, इस पेड़ को उखाड़ने वाले कौन हैं, इस पेड़ की बलि देने वाले कौन हैं। इसी नगर निगम के दो लोग बताए जा रहे हैं जो दिन दहाड़े आज इस पेड़ को उखाड़ कर यहाँ कचरे के ढेर में फेंकने में सफल हो गए हैं। ऐसे लोगों का इलाज क्या है, ऐसे लोगों की कार्रवाई क्या होगी, ये तो सारी देखने वाली बात होगी। लेकिन जिस तरह से तस्वीरों में आप देख रहे हैं, इस पेड़ को यहाँ से पूरी साजिश पूर्वक हटाया जाता है। ज़मीन पर जब ये गिरता है तो ये तस्वीरें देखने के बाद में ये एहसास भी किया जा सकता है कि कितना रोया है आज ये पेड़, कितने आँसू बहाए हैं आज इस पेड़ ने। ये वही पेड़ है जिसने हज़ारों लोगों को साँसें दी हैं।
घनी आबादी के क्षेत्र में इस पेड़ ने न जाने किस किस के सुकून को खुशनुमा बनाया है। ऐसे में आज इसको तोड़ दिया गया है। अब यह पेड़ ज़मीन पर पड़े हुए अपने दर्द को बता रहा है। हम पर्यावरण के नाम पे कई बड़े प्रोजेक्ट चलाते हैं, बड़ी-बड़ी बातें करते हैं और स्लोगन भी देते हैं, लेकिन ये सारे इस तस्वीरों को देखने के बाद बेकार हो जाते हैं। ऐसे लोगों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए। हमारे यहाँ कानून है, लेकिन ऐसे लोगों के खिलाफ कार्रवाई नहीं होती है। अब इस मामले में भी इनके बचाव के लिए दस बहाने आ जाएँगे, इनको बचाने के लिए भी लोग आ जाएँगे, लेकिन देखना ये होगा कि किस तरह की कार्रवाई इन पे होती है, क्या ये अरेस्ट होते हैं, क्या इन पर मुकदमा दर्ज होता है, ये सारे सवाल हैं। हिरणमंगरी थाना पुलिस भी क्या इस पर कोई कार्रवाई करती है, क्या कोई जनहित में भी इसके लिए आगे आता है, ये भी सभी देखने वाली बात होगी। लेकिन नगर निगम द्वारा भले ही कई अभियान चलाए जा रहे हों, जब तक सिस्टम में ऐसे लोग हैं और ऐसे लोगों पर कार्रवाई नहीं होती है, तब तक सारे अभियान चलाया जाना भी बेकार है। दोस्तों, हमारी आपसे अपील, इस तरह की घटनाक्रम को यदि आप देखते हैं तो जग जाहिर ज़रूर करना चाहिए। राष्ट्र न्यूज़ इस घटनाक्रम की घोर निंदा करता है। ऐसे लोगों को सबक सिखाना चाहिए और इन लोगों की पहचान भी होनी चाहिए। राष्ट्र न्यूज़ की अगली रिपोर्ट में भी हम कोशिश करेंगे इन लोगों को बेनकाब किया जाए, इनकी पहचान के साथ ही इनको दंडित किए जाने की बात के लिए भी लोगों को आगे आना चाहिए। जागरूक लोगों ने हमें बताया, हमारी टीम मौके पर पहुँची और जिस तरह से जेसीबी से इस पेड़ को रौंदा गया, ये तस्वीर भी आप देख लीजिए। आज हमने भी इस स्टोरी को कवर किया, बेहद दुख के साथ में इस स्टोरी को आप तक आज बता रहे हैं। ऐसा जब समाज में होता है तो हम कैसा सकारात्मक मैसेज संभव कर सकते हैं, ये हमारे लिए विचारणीय प्रश्न है।
ऐसा है मैं रमेश जी साहब मेरे को तो ऐसा मैं एक्चुअल में जब मुझे क्षेत्रवासी ने फ़ोन किया, मैं एक्चुअल में नीमच था। मैं नीमच से आ रहा था, उस टाइम मैंने राजस्थान की बॉर्डर एंटर किया। और मुझे ऐसा बताया गया क्षेत्रवासी ने कि इस तरह से कोई निगम की जेसीबी आई है, उसने ऐसे पेड़ को धराशायी कर दिया है। तो निश्चित तौर से ये गलत हुआ है। अगर वो हरा बड़ा पेड़ है तो निश्चित तौर से गलत ही हुआ है इससे। और इसका, इसके ऊपर मैं महापौर जी और महापौर जी कह के इसका संज्ञान लेंगे हम लोग। और ये इस तरह से जो अभी जो वृक्षारोपण का जो काल चल रहा है, उसमें बिना वजह, बेवजह अगर पेड़ तोड़ा है या पेड़ काटा है या गिरा दिया गया है तो उसके ऊपर निश्चय एक्शन होना चाहिए। और मैं इसके लिए संबंधित अधिकारी और महापौर जी वगैरह सभी से बात करूँगा।
आप संज्ञान लेंगे इस पर?
बिल्कुल लेंगे।
बने रहे हमारे साथ। आपको ये स्टोरी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट ज़रूर दीजिए, ऐसे लोगों का क्या इलाज हैं ये भी हमें ज़रूर बताइए। चैनल को सब्सक्राइब भी करिए ताकि इसी तरह से स्टोरी कंटेंट आप तक पहुंच सकें। धन्यवाद।